तो चलिए आज हम बनाते हैं राजस्थान की ट्रेडिशनल डिश GatteKi Sabzi. ये मैंने सबसे पहले बेसन लिया है, जिसके अंदर हमने डाला है हल्दी, नमक, धनिया पाउडर और एक चुटकी डाला है या मैंने हींग और मीठा सोडा, और थोड़ा सा मैंने डाला है इसके अंदर जीरा और साबुत धनिया, जिसको हम हथेली पे रगड़ लेंगे, दो हिस्से करके डाल देंगे। कुछ मोवन के लिए डालेंगे हम इसमें मस्टर्ड ऑयल, जिससे वो सॉफ्ट रहेगा, और चुटकी भर डाला है मैंने इसके अंदर मीठा सोडा, जिससे वो बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। आधा कटोरी मैंने दही ली थी, धीरे धीरे करके हम दही को इसके अंदर मिक्स कर लेंगे और इसको हम अच्छे से, जिससे लम्स ना पड़े, मिलाते रहेंगे। और ज़रूरत पड़े तो इसमें हम ऐड करेंगे वाटर। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमने इस डो को रेडी किया है। रेडी होने के बाद इसके हम गोल गोल बेल के हम इनके एक शेप बना लेंगे। ये मैंने ऐसे स्टिक बना ली है और एक कढ़ाई में मैंने पानी रख दिया है गैस पर, तो पानी बॉईल हो चुका है। अब हम इन सबको इसके अंदर डाल देंगे। डालने के बाद इसको हम ढक के रख देंगे और हम इनको तब तक पकाएँगे जब तक इसके अंदर एक बॉयल ना आ जाए। और ये बहुत ही टेस्टी बनती है सब्ज़ी। तो देखिए इसमें बॉयल आ गया है, कुछ इस तरीके से उबलने लग गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। मैंने लिया है सबसे पहले मस्टर्ड ऑयल, और ये मस्टर्ड ऑयल में ही अच्छी बनती है सब्ज़ी। आधा कटोरी दही, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी, इन सब चीज़ों को डाल के ऐड कर लेंगे। साथ में हींग। तेल के अंदर हमने डाल दिया है जीरा। जीरा डालने के बाद जो हमने दही का पेस्ट मसाला मिक्स करके बनाया था उसको ऐड कर देंगे और गैस को बंद कर देंगे। तो हम इसको धीरे-धीरे चलाते रहेंगे जिससे दही हमारी फटे ना। और जो हमने GatteKi Sabzi के हमने कट कर लिए हैं, इनको कुछ इस तरीके क्यूब्स बन गई हैं, इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो ये सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक share सब्सक्राइब करना ना भूलें।